Hi eleventh, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने index number के चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज जो हम टॉपिक करेंगे गाइस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है index number के चैप्टर में, उसका नाम है consumer price index. आखिर consumer price index का मतलब होता क्या है? सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस और आप अपने डाउट मुझसे यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita Massey, राइट। अब गाइस consumer price index होता क्या है? बेसिकली अभी तक हमने जो index number पढ़े वो हमारे जनरल प्राइस लेवल में कितनी महंगाई आई, कितने प्राइसेस में चेंजेस आए, उसको कैलकुलेट करने के लिए थे। लेकिन consumer price index जो होता है ये कंज्यूमर के कितने खर्चे बढ़ गए उसको कैलकुलेट करने के लिए है। यानी कि कंज्यूमर ने जो बजट बनाया था वो कितना हिल गया उसको कैलकुलेट करने के लिए होता है। बेसिकली ये ये कंपेयर करता है कि पिछले साल यानी कि जिस भी साल से आप कंपेयर करना चाहते हो उस साल से करंट ईयर में कितना चेंजेस आ गया है प्राइजेस में और हमारे खर्चों में, तो वो हम consumer price index से कैलकुलेट करते हैं। तभी इसे कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स भी कहते हैं, क्योंकि बेसिकली हमारे जीने के तरीके में कितनी महंगाई आई कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स कहा जाता है। तो इसको गाइस दो तरीके से सॉल्व किया जाता है, यानी कि दो मेथड है। एक है aggregative expenditure method, यानी कि हमारे खर्चे कितने बढ़ गए। दूसरा है फैमिली बजट मेथड, यानी कि हमारा बजट कितना हिल गया। तो ये दो मेथड है बेसिकली। जो आपका एग्रीगेट expenditure method है ना, ये आपने जो लास्पियर फिशर्स पढ़ा होगा, पास्ट लास्पियर फिशर्स, उसका सेम फॉर्मूला है लास्पियर का। बेसिकली ये क्या कैलकुलेट करता है कि हमारा जो करंट ईयर का प्राइस है, बेस ईयर की क्वांटिटी अगर हम जितना पिछले साल खरीदते थे उतना ही इस साल भी खरीदे, अगर क्वांटिटी हमारी पिछले साल वाली ही है लेकिन प्राइजेस इस साल के यानी कि करंट ईयर के और बेस ईयर के हम कैलकुलेट करें तो कितना हमारे खर्चे बढ़ गए हैं। तो इसका फॉर्मूला बहुत सिंपल सा होता है, P one multiply by Q zero और इसका होता है पी जीरो क्यू जीरो, यानी कि समेशन पी वन हमें क्या निकालना है, पी वन क्यू जीरो निकालना है। दूसरी चीज हमें निकालनी है पी जीरो क्यू जीरो, ठीक है, और उसको डिवाइड करके मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे तो हमारा aggregative expenditure method आ जाता है। तो हमें करंट, आपको पता है नॉर्मल फॉर्मूला क्या होता है, पी वन अपॉन में पी जीरो, बस इसे क्वांटिटी बेस ईयर के साथ हम कंपेयर करते हैं। लाइक like अगर मैं इस, इसका एक छोटा सा एग्जांपल दूं गाइस कि आज की डेट में पेट्रोल के प्राइसेस हो गए नाइन्टी फाइव लीटर, आप खरीदते थे दस लीटर तो आपको अब पे करने पड़ेंगे नाइन फिफ्टी, जबकि पहले था सिक्सटी फाइव रुपीज़ लीटर और आप खरीदते थे दस। तो ये महंगाई बेसिकली ये कैलकुलेट करता है, यानी कि आपके खर्चे साढ़े छः सौ से कितना बढ़ गया, साढ़े नौ सौ, तो वो कितना परसेंट है, ये चीज़ बेसिकली इसमें कैलकुलेट करी जाती है, ठीक है। तो वही चीज़ हम अब अपने पूरे क्वेश्चन में करके देखते हैं।
हमें यहाँ पे क्वांटिटी दे रखी है क्यू जीरो जो कि बेस ईयर की है, प्राइस दे रखे है बेस ईयर के, जीरो फॉर बेस ईयर होता है and one for current year होता है, राइट। सो अब हमें P one Q zero करना है पहले, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। तो अगेन कैलकुलेशन अच्छी चाहिए आपको इसके लिए। तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ये हो गया ट्वेंटी, ये हो गया आ, अगर सिक्स पॉइंट टू फाइव को हम फोर से मल्टीप्लाई करें तो ये होगा ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर twenty five again and one point five multiply by four sixty and ये होगा हमारा ट्वेंटी फाइव, ये होगा ट्वेंटी फाइव। अब हमें सिंपल इसका टोटल करना है। इसके बाद पी जीरो क्यू जीरो यानी कि आपस में बेस ईयर में कितना हम खर्च करते थे, तो price of base year quantity of base year, अगर हम इसको टोटल करें तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, वन ट्वेंटी और इसका हो गया हमारा sixteen, twenty four, twenty, twenty, forty, twenty and twenty. Again इसका टोटल करना है हमें, तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो अभी पहले टोटलिंग कर लेते हैं। Five five ten twenty then six twenty six, सात सात तीन दस, दो बारह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह और छः बाईस, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस, थ्री सिक्सटी सिक्स। तो गाइज हमारा ये आ गया, ठीक है। अब इधर का टोटल करते हैं, सिक्स फोर टेन हो गया, three four five six seven eight nine ten, ten fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen और ये आ गया हमारा टू एट्टी, ठीक है। तो अब हमें नॉर्मली डिवाइड करना है, जो कि आप बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हो। हमारा फॉर्मूला है थ्री सिक्सटी, तो पी वन क्यू जीरो तो हमारा थ्री सिक्सटी सिक्स आ रहा है और divided by two eighty multiply by hundred, ठीक है। और इसको हम डोनेट किससे करेंगे, पी जीरो वन से, Consumer Price Index कितना चेंज आया। अब अगर आप इसे सॉल्व करोगे, ये गया वन पर, ठीक है। थ्री सिक्सटी सिक्स में से टू एट्टी गया तो कितना आएगा हमारा सिक्स एटी सिक्स, इसके साथ लग गया आपका ज़ीरो, ठीक है। अब अगेन हम लोग अगर इसे सॉल्व करें तो कितना आएगा हम लोगों का guys, eight sixty, two eighty के कितने के टेबल पे आना चाहिए। अगर मैं एट सिक्सटी में से गाइज सिंपल करूँ कि ए, ये ज़ीरो और ज़ीरो काट दूँ, ठीक है, तो हमारा और आसान हो जाएगा। यानी कि three sixty six divided by two eighty था मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ये तो मैं भूल ही गई, ज़ीरो से ज़ीरो काट दो ना, आसान हो जाएगा और ज़्यादा। अब ये जाएगा वन पर, थर्टी सिक्स पकड़ा हमने, थर्टी सिक्स में ट्वेंटी एट गया, बचा एट, ये हो गया एटी सिक्स। अब ट्वेंटी एट में एटी सिक्स कितने में जाएगा, तीन से करके देखते हैं एक बार, एटी फोर यानी कि थ्री पे चला जाएगा और आ, अगर हम फोर पे करेंगे तो नंबर बड़ा आ जाएगा। अब बचा टू जीरो, टू जीरो नहीं जा सकता तो जीरो लगाया पॉइंट। अब हमने टू हंड्रेड ट्वेंटी एट के कितने पे जाएगा, तो पहले सिक्स से करके देखते हैं, वन सिक्सटी एट आ रहा है, नहीं, ट्वेंटी एट सेवन सा करके देखते हैं सेवन पे, तो आंसर हमारा वन थर्टी पॉइंट सेवन आएगा। तो अगेन कैलकुलेशन अच्छी चाहिए इसके लिए, तो one three zero point seven आ गया हम लोगों का आंसर। अब हमें गाइस करना है family budget method. So guys aggregate aggregate expenditure method से हमारा आंसर आया one thirty point seven, right. So next part में गाइस हम लोग फैमिली बजट मेथड से सॉल्व करेंगे, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और समझ नहीं आएगा। सो नेक्स्ट पार्ट के लिए आप फैमिली बजट मेथड के लिए नेक्स्ट पार्ट देखिएगा, उसमें इस मेथड को हम सॉल्व करेंगे जो कि बहुत आसान है। बाकी आपको पता ही है, आप अपनी क्वेरी मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, आईडी है tabita Massey. Thank you.